Hello and welcome to Sarkari Exam अड्डा। आज का हमारा current affairs का टॉपिक है sports current affairs. यानी इस वीडियो में हम बीते छः महीनों में sports से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसको कवर करने वाले हैं तथा उससे रिलेटेड 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। तो चलिए शुरू कर देते हैं आज का वीडियो। और अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये जो वीडियो है आपका SSC, railway, bank and other competitive exams में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो चलिए शुरू कर देते हैं बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2020 को जीत लिया है? जब भी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आए आप वीडियो को पॉज करें और अगर आपको उसका आंसर पता है तो आप ज़रूर कमेंट करें, उसके बाद आप राइट आंसर देखें। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बांग्लादेश। तो बांग्लादेश ने भारत को हराकर अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप 2020 को जीत लिया है। यह विश्व कप साउथ अफ्रीका में आयोजित किया गया था। अब हम देखते हैं आईसीसी के बारे में कुछ important points. ICC international level पर क्रिकेट की गवर्निंग बॉडी है, जिसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1909 में। इसका मुख्यालय स्थित है संयुक्त अरब अमीरात के शहर दुबई में। इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं शशांक मनोहर और सीईओ हैं मनु साहनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा वर्ष 2019 के खिलाड़ी के रूप में किसे सम्मानित किया गया? तो इसका राइट आंसर होगा option number C, Manpreet Singh. Manpreet Singh जो है वो भारत के मेंस हॉकी टीम के कैप्टन हैं। अब हम देखते हैं आईएचएफ के बारे में। आईएचएफ जो है इंटरनेशनल हॉकी की गवर्निंग बॉडी है, जिसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1924 में। इसका मुख्यालय स्थित है स्विट्जरलैंड के शहर लॉजेन में और इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं भारतवंशी नरेंद्र बत्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश को एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी के लिए चुना गया है? तो इसका राइट आंसर होगा option number B, Bharat. Bharat को एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप की मेजबानी मिल गई है। अब हम देखते हैं बॉक्सिंग की भारत में गवर्निंग बॉडी, जो कि है इंडियन बॉक्सिंग फेडरेशन। इसकी स्थापना हुई थी वर्ष उन्नीस सौ उनचास में। इसका मुख्यालय स्थित है नई दिल्ली में और इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं अजय सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने हाल ही में आईसीसी महिला टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Australia. Australia ने फाइनल में भारत को हराकर यह विश्व कप जीत लिया है। यह विश्व कप ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया गया था। अब हम ऑस्ट्रेलिया के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। यहाँ पर जो मुद्रा चलती है वो है ऑस्ट्रेलियन डॉलर और यहाँ के जो वर्तमान प्रधानमंत्री हैं वो है Scott Morrison. Next question, Khelo India youth games का तीसरा संस्करण कहाँ आयोजित किया गया?
तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Guwahati, Assam. Khelo India youth games sports current affairs में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए हमें थोड़ा इसे अच्छे से पढ़ना होगा। आइए इसे पढ़ते हैं। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 खेलो इंडिया यूथ गेम्स का तीसरा संस्करण था, जो कि असम के शहर गुवाहाटी में आयोजित किया गया। इससे पहले इसकी शुरुआत वर्ष 2018 में नई दिल्ली से हुई। उसके बाद वर्ष 2019 में इसे पुणे में आयोजित किया गया और 2020 में इस साल इसे असम के शहर गुवाहाटी में आयोजित किया गया। इस साल इसमें सबसे ज़्यादा मेडल महाराष्ट्र ने जीते। ये है मेडल टैली। महाराष्ट्र इसमें नंबर वन पर रहा, नंबर दो पर रहा हरियाणा और नंबर तीन पर रहा दिल्ली। महाराष्ट्र ने कुल दो सौ छप्पन पदक जीते, जिसमें से 78 गोल्ड मेडल थे। 2018 में हरियाणा ने इसमें टॉप किया और वर्ष 2019 में महाराष्ट्र इसमें टॉप पर रहा। इसका जो शुभंकर था उसका नाम था विजय, जो कि एक टाइगर है। इस वर्ष इसकी जो मशाल थी उसको हिमा दास ने जलाया, जो कि असम से एक भारतीय धावक हैं। इस वर्ष लॉन बॉल्स और साइकिलिंग जैसे नए खेलों को इसमें शामिल किया गया। यह पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लॉन बॉल्स और साइकिलिंग जैसे नए खेलों को इस बार शामिल किया गया। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का शुभारंभ खेल और युवा मामलों के मंत्री किरण रिजिजू और असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुणे में आयोजित राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप किसने जीती है? तो इसे जीता है option number D Aditya Mehta ने। इन्होंने फाइनल में हमवतन पंकज आडवाणी को हराया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्ट्रेलियाई ओपन ग्रैंड स्लैम 2020 पुरुष एकल किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी नोवाक जोकोविच। इन्होंने डोमिनिक थीम को हराया। नोवाक जोकोविच जो हैं वो सर्बिया के एक टेनिस खिलाड़ी हैं, जो कि इस समय वर्ल्ड नंबर वन हैं। क्या आपको पता है महिला एकल किसने जीता है? ये जीता है अमेरिका की सोफिया केनिन ने। इन्होंने फाइनल में गर्बेइन मुगुरुजा को हराया। हर साल टेनिस के चार ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट्स होते हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो आइए उनके बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, जो कि मिड जनवरी में होता है। ये खेला जाता है हार्ड कोर्ट पर। ये आप देख सकते हो, ये है हार्ड कोर्ट। 2019 में मेन सिंगल्स जीता था नोवाक जोकोविच ने और वीमेन सिंगल्स जीता था नाओमी ओसाका ने। और 2020 में भी मेन सिंगल्स जीता नोवाक जोकोविच ने और वीमेन सिंगल्स को जीता सोफिया केनिन ने। उसके बाद होता है फ्रेंच ओपन, जो कि मई जून में होता है और ये खेला जाता है क्ले पर। ये होता है क्ले कोर्ट।
2019 में मेन सिंगल्स जीता राफेल नडाल ने और वीमेन सिंगल्स को जीता एशले बार्टी ने। उसके बाद होता है विंबलडन ओपन, जो कि जून जुलाई में होता है और ये खेला जाता है ग्रीन कोर्ट पर, यानी घास के मैदान पर। 2019 में मेन सिंगल्स को जीता नोवाक जोकोविच ने और विमेन सिंगल्स को जीता सिमोना हालेप ने। उसके बाद सबसे एंड में होता है यूएस ओपन, जो कि खेला जाता है अगस्त सितंबर में और ये भी खेला जाता है हार्ड कोर्ट पे। 2019 में मेन सिंगल्स को जीता राफेल नडाल ने और विमेन सिंगल्स को जीता बियांसा एंड्रेस्कू ने। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी को बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा I am badminton नामक अभियान के राजदूत के रूप में चुना गया है? तो इसका राइट आंसर है option number B, PV Sindhu. ये हैं भारत की शान पुसरला वेंकटा सिंधु। 2016 के रियो ओलंपिक में ये इकलौती भारतीय सिल्वर मेडलिस्ट हैं। इन्हें हाल ही में भारत का तीसरा हाईएस्ट सिविलियन ऑर्डर जो कि है पद्म भूषण, उससे भी सम्मानित किया जा चुका है। इसके अलावा ये sports का जो सबसे बड़ा ऑनर होता है राजीव गांधी खेल रत्न, उससे भी ये सम्मानित की जा चुकी हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य की नौकरियों में खिलाड़ियों के लिए पाँच परसेंट आरक्षण को मंजूरी दी है? तो इसका राइट आंसर है option number A, Madhya Pradesh. अब हम मध्य प्रदेश के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं बीजेपी के शिवराज सिंह चौहान। वर्तमान गवर्नर हैं लालजी टंडन। और यहाँ के महत्वपूर्ण राष्ट्रीय उद्यान हैं बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा टाइगर रिजर्व और Satpura tiger reserve. Next, Indonesia में आयोजित ITTF challenge table tennis tournament में पुरुषों का एकल खिताब किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा option number D, Harmeet Desai. Final में अमल राज एंथनी को हराया। ये हैं हरमीत देसाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी यानी वाडा द्वारा किस देश पर चार साल के लिए प्रतिबंध लगाया गया? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, रूस। वाडा यानी वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसका उद्देश्य है खेलों में ड्रग्स के यूज को निषेध करना। इसके लिए यह एजेंसी खिलाड़ियों पर और उनसे संबंधित देशों पर कई तरह के प्रतिबंध लगाती है। इसका मुख्यालय स्थित है कनाडा के शहर मॉन्ट्रियल में और इसकी स्थापना हुई थी वर्ष 1999 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2019 बैलन डी और पुरस्कार यानी गोल्डन बॉल किसने जीता है?
तो इसका राइट आंसर होगा option number D, Lionel Messi. ये हैं लियोनेल मेसी जो कि अर्जेंटीना के एक फुटबॉल खिलाड़ी हैं। इसके अलावा ये एफसी बार्सिलोना क्लब से भी खेलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैच फिक्सिंग का अपराधीकरण करने वाला दक्षिण एशिया का पहला देश कौन बन गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, श्रीलंका। अब हम श्रीलंका के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं। श्रीलंका की दो राजधानियां हैं, कोलंबो है व्यावसायिक राजधानी और श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे है प्रशासनिक राजधानी। यहाँ की जो मुद्रा है वो है श्रीलंका रुपया। राष्ट्रपति हैं गोटाबया राजपक्षा और वर्तमान प्रधानमंत्री हैं Mahinda Rajapaksa. Next question, world wushu championship में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय आदमी बनकर किसने इतिहास रचा है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Praveen Kumar. ये हैं प्रवीण कुमार जिन्होंने इतिहास रच दिया है वुशु चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतकर। यह पंद्रहवीं वुशु चैंपियनशिप थी जो कि चीन के शहर शंघाई में आयोजित की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य की टीम ने रणजी ट्रॉफी 2020 का खिताब जीता है? तो इसे जीत लिया है ऑप्शन नंबर डी, सौराष्ट्र ने। सौराष्ट्र ने फाइनल में मुंबई को हराकर रणजी ट्रॉफी 2020 का खिताब जीत लिया है। इसमें सबसे ज़्यादा रन राहुल दलाल ने बनाए, कुल 1340 रन, और सबसे अधिक विकेट लिए जयदेव उनादकट ने 67। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस फुटबॉल क्लब ने आई लीग टूर्नामेंट जीता है? तो इसे जीत लिया है मोहन बागान फुटबॉल क्लब ने। आई लीग एक भारतीय फुटबॉल टूर्नामेंट है। Next question, all England badminton championship 2020 के पुरुष एकल का विजेता कौन है? तो इसका राइट आंसर होगा option number B, Viktor Axelsen. इन्होंने फाइनल में चाउ टियन चैन को हराया। ये हैं विक्टर एक्सेल्सन जो कि डेनमार्क के एक बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो इसे जीता है ताइवान की ताई जू यिंग ने। इन्होंने फाइनल में चैन यूफी को हराया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत की पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है?
तो इसका राइट आंसर होगा option number B Deepa Malik. ये हैं दीपा मलिक। ये एक भारतीय पैरालंपिक खिलाड़ी हैं। इनके नाम एक अद्भुत रिकॉर्ड है। ये पैरालंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला हैं। 2016 के समर पैरालंपिक में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता। इसके अलावा 2019 में ही इन्हें राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल 2020 के सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इसका राइट आंसर होगा option number C Pat Cummins. Pat Cummins जो है वो एक ऑस्ट्रेलिया के फास्ट बॉलर हैं। इन्हें कोलकाता नाइट राइडर्स ने साढ़े पंद्रह करोड़ रुपए में खरीदा। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्टी सिक्सवां राष्ट्रीय खेल किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी गोवा। छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल गोवा में आयोजित किया जाएगा और इसका आधिकारिक शुभंकर जो है वो है रूबी गुला, जो कि एक पक्षी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के महान टेनिस खिलाड़ी लिएंडर पेस ने किस वर्ष में संन्यास लेने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 2020। यह है लिएंडर पेस। इन्हें वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने World Games athlete of the year का खिताब जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा option number D Rani Rampal. ये है रानी रामपाल जो कि भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तान हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2019 का खिताब किसने जीता है? तो इसे जीत लिया है option number C Ellyse Perry ने। एलिसा पेरी जो है वो एक ऑस्ट्रेलिया की ऑलराउंड प्लेयर हैं। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट अवार्ड्स आपको याद रखने हैं वो हैं Sir Garfield Sobers trophy for cricketer of the year, तो इसे जीता है बेन स्टोक्स ने। उसके अलावा ODI player of the year का अवार्ड जीता है रोहित शर्मा ने। Test player of the year का अवार्ड जीता है पैट कमिंस ने और T twenty performer of the year का अवार्ड जीता है दीपक चाहर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस फुटबॉल क्लब ने फीफा क्लब विश्व कप 2019 जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी लिवरपूल ने। लिवरपूल जो है वो एक इंग्लैंड का फुटबॉल क्लब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन विदेशी फुटबॉल क्लब में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला बन गई है? काफी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन।
तो इसका राइट आंसर होगा option number C Bala Devi। ये हैं बाला देवी, इन्होंने स्कॉटलैंड के Scottish Rangers women's football club को ज्वाइन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में तेरहवें दक्षिण एशियाई खेलों का समापन कहाँ हुआ? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नेपाल। तेरहवें दक्षिण एशियाई खेलों का आयोजन नेपाल के शहर काठमांडू और पोखरा में किया गया। इसका जो मैस्कट था वो था ब्लैक बक। इसमें टॉप पर रहा हमारा देश भारत, जिसने कुल 312 पदक जीते, जिसमें से एक सौ चौहत्तर गोल्ड मेडल थे। नंबर दो पर रहा नेपाल और नंबर तीन पर रहा श्रीलंका। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अबू धाबी ग्रैंड प्री 2019 किसने जीती है? तो इसका राइट आंसर होगा option number C Lewis Hamilton ने। ये हैं लुइस हैमिल्टन, जो कि ब्रिटेन के एक रेस ड्राइवर हैं। ये मर्सिडीज चलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में डेनमार्क ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2019 पुरुषों का एकल किसने जीता है? तो इसका राइट आंसर होगा option number C Kento Momota. ये हैं केंटो मोमोटा, जो कि जापान के एक बैडमिंटन प्लेयर हैं। इन्होंने फाइनल में चैन लोंग को हराया। क्या आपको पता है कि महिला एकल किसने जीता? तो महिला एकल को जीता है ताइवान की ताई जू यिंग ने। इन्होंने फाइनल में नोजोमी ओकुहारा को हराया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर ने खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के पहले संस्करण की मेजबानी की है? तो इसका राइट आंसर होगा option number D Bhubaneswar. Khelo India university games का यह पहला संस्करण था। इसमें जो यूनिवर्सिटी टॉप पर रही वो थी पंजाब यूनिवर्सिटी, जिसने कुल छियालीस पदक जीते। नंबर दो पर रही सावित्रीबाई फूले पुणे यूनिवर्सिटी और नंबर तीन पर रही Punjabi university Patiala. Next question, national anti doping agency यानी नाडा ने किस महिला वेटलिफ्टर को चार साल के लिए प्रतिबंधित किया है? तो इसका राइट आंसर होगा option number A Sarabjit Kaur. ये है सरबजीत कौर, जिनको चार साल के लिए नाडा ने बैन कर दिया है। नेक्स्ट, एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले सातवें बल्लेबाज कौन बने हैं? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये।
तो इसका राइट आंसर होगा option number A, Leo Carter. Leo Carter New Zealand के एक प्लेयर हैं जो कि सातवें बल्लेबाज बन गए हैं विश्व के, जिन्होंने एक ओवर में छह छक्के लगाए हैं। इससे पहले ये कारनामा वेस्टइंडीज के गैरी सोबर्स ने किया है, भारत के रवि शास्त्री और युवराज सिंह ने, साउथ अफ्रीका के हर्षल गिब्स ने, इंग्लैंड के रॉस विटली ने और अफगानिस्तान के हजरतुल्लाह जजई ने। नेक्स्ट, अब मैं आपको sports का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पढ़ाता हूँ। इसमें हम कुछ इम्पॉर्टेंट देशों और उनके राष्ट्रीय खेलों यानी नेशनल sports के बारे में पढ़ेंगे तथा किस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं उसके बारे में जानेंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एग्जाम में इससे सीधा सीधा क्वेश्चन आता है कि किस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं तथा किस देश का कौन सा राष्ट्रीय खेल है। तो आइए शुरू कर देते हैं। सबसे पहले है क्रिकेट जो है वो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट, फुटबॉल जो है वो ब्राज़ील और रशिया का राष्ट्रीय खेल है। नेक्स्ट, हॉकी जो है इंडिया और पाकिस्तान का राष्ट्रीय खेल है। आइस हॉकी जो है वो कनाडा का राष्ट्रीय खेल है। बैडमिंटन जो है वो मलेशिया का राष्ट्रीय खेल है। टेबल टेनिस है चाइना का। बेसबॉल है यूएसए का। जूडो है जापान का। बुल फाइटिंग है स्पेन का राष्ट्रीय खेल। रग्बी फुटबॉल है स्कॉटलैंड का। चेस है रशिया का। ध्यान रखना, रशिया का चेस और फुटबॉल दोनों ही राष्ट्रीय खेल हैं। अब हम देखते हैं कि किस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं। तो ये है इंपॉर्टेंट टेबल जो आपको याद रखनी है। जैसे बिलियर्ड्स, स्नूकर, बॉक्सिंग, चेस में हर टीम में एक खिलाड़ी होता है। बैडमिंटन, टेनिस और टेबल टेनिस में एक या दो खिलाड़ी होते हैं, यानी सिंगल्स या डबल्स। पोलो में होते हैं चार, बास्केटबॉल में होते हैं पाँच। इस तरह से आप पूरी टेबल को याद कर लेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। अगर आपको इसको याद करने की ट्रिक चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। उसमें हम हर वीडियो का पीडीएफ, इंपॉर्टेंट क्विज और इंपॉर्टेंट ट्रिक्स को शेयर करते हैं। नेक्स्ट, ये रही आज के सेशन की इंपॉर्टेंट क्विज, जिसमें मैं आपसे पाँच सवाल पूछ रहा हूँ। आपको इनका आंसर कमेंट में करना है और जो भी अपना स्कोर है उसको हमारे साथ शेयर करना है। नेक्स्ट, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और हमारे चैनल Sarkari Exam अड्डा को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को बजाएं ताकि जब भी हम वीडियो डालें आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you for this session. God bless you all.